हौसलों पर रख यकीन ना रहबर तलाश कर, हौसलों पर रख यकीन ना रहबर तलाश कर, हिम्मत साहस चैन सुकून और ताकत तुझे भीतर मिलेंगे ना बाहर तलाश कर। नमस्कार, अभिनंदन सभी साथियों का। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है सभी स्वस्थ होंगे। कल Rajasthan police physical की डेट आ गई और उसके साथ ही डेट आ गई आपके जो सीटी से पास हुए पंद्रह गुने की जो लिस्ट थी वो भी जारी हो गई। बहुत सारे जिलों की लिस्ट जो है हमने देखी और देखने के बाद ये पता चला कि मैक्सिमम जिले जो हैं उनकी जो कट ऑफ है वो लगभग 180 190 के ऊपर गई है। और कैटेगरीज की भी आप देखेंगे कि कैटेगरी की हालत भी ऐसी है कि 180 185 वाले का नंबर भी किसी किसी जिले में नहीं आ रहा है, 200 वालों का नंबर भी किसी किसी जिले में नहीं आया है। बाड़मेर जैसलमेर जैसे जिले की भी मेरिट जो है 180 190 के ऊपर गई है, जैसा कि एनालिसिस हम लोगों ने किया है। तो ये मान के चलिए कि जो राजस्थान पुलिस वाला सपना था हमारे बहुत सारे साथियों का जो फिजिकल की तैयारी कर रहे थे, जिनके 175, 180, 190 नंबर थे, उनका भी सपना अब ऐसा लगता है कि पूरा नहीं हो पाएगा। और कहीं कहीं एक ऐसा भी देखने को मिला है कि 10 गुना, 12 गुना, 15 गुना पूरे नहीं हो पाए हैं, 10 गुना 12 गुना ही हुए, क्योंकि उन कैटेगरीज में लोग उपलब्ध नहीं हो पाए, इस वजह से जो 15 गुना पास होने थे वो नहीं हो पाए और लगभग चौवालीस पैंतालीस हजार लोगों को ही पास किया गया है। इसका मतलब है, मतलब यह है कि टोटल जो 15 गुना पास होने थे वो भी नहीं हुए। चलिए, ये तो रही बात राजस्थान पुलिस की, और आगामी भर्तियों की बात हम करेंगे साथ ही। आज मेरा ये वीडियो बनाने का उद्देश्य इतना सा था कि हमारे ऐसे बहुत सारे साथी जिनकी सीटी में अच्छे नंबर होने के बाद भी वो किसी वैकेंसी में बैठ पा रहे हैं, किसी में नहीं बैठ पा रहे हैं, जैसा कि पिछली दो वैकेंसी हुई जूनियर अकाउंटेंट और ये जो वैकेंसी है, तो अब क्या होने वाला है उनके साथ या आगे क्या होना है। इसी बीच हम लोगों ने एक नई खबर सुनी है जो मैं आपके सामने लेके उपस्थित हूँ, और उस खबर की तह तक जाकर हमने कुछ आपके लिए निकाल के भी लाए हम कि क्या वास्तव में ऐसा होने वाला है या ऐसा होगा। देखिए, भविष्य किसी ने नहीं देखा है, फिर भी हम ये जो अनुमान है उसको आपके साथ साझा करना चाहेंगे कि वास्तव में ऐसी कोई चीज संभव है क्या। और पिछले उदाहरण भी हम लेंगे कि पिछली जो हमारी ये राजस्थान सरकार, नई सरकार बनी है, आज हमारे मुख्यमंत्री जी भी घोषित हो गए हैं, साथ ही हमारे जो विधानसभा स्पीकर है और दो उप मुख्यमंत्री बनाए गए हैं, उनकी खबरें भी आप तक पहुंच गई होगी। ये तो रही हमारी नई सरकार की बात। अब हम बात कर लेते हैं कि नई सरकार में पहली बात तो ये कि कितनी वैकेंसी आने वाली है, कौन-कौन से डिपार्टमेंट की आने वाली है, उसके साथ ही क्या हमारा जो अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड है जिसको इस पिछली सरकार ने प्रारंभ किया था, उसको क्या बंद किया जाएगा या उसको कंटिन्यू किया जाएगा या उसमें कोई बहुत बड़ा बदलाव होने जा रहा है। देखिए, इन सारी न्यूज के पीछे कोई ना कोई कारण है, वो कारण हम इस वीडियो में स्पष्ट करेंगे। मैं आपको प्रूफ भी दिखाऊंगा कि ऐसा हमने क्यों कह रहे हैं या ऐसा क्यों होने वाला है। सबसे पहले बात कर लेते हैं हम लोग भर्तियों की कि हमारे यहाँ कौन-कौन सी भर्तियां जो है वो संभावित है। सबसे पहले हम अगर बात करें कि हमारे यहाँ जो भर्तियां होनी है, देखिए ये जो आपको सामने दिखाई दे रहा है, ये एक्चुअल में हमारी जो नई सरकार है उसका घोषणा पत्र है। देखिए, हर सरकार चुनाव से पहले जनता से वोट प्राप्त करने के लिए या हम कहें जनता को विश्वास दिलाने के लिए कि हम आपके लिए काम करेंगे, अपना घोषणा पत्र जारी करती है। ऐसा ही हमारी इस नई सरकार ने भी, जो हमारी नई सरकार बनी है, उसने भी घोषणा पत्र जारी किया और घोषणा पत्र में कुछ मुख्य बिंदु रखे गए। उन मुख्य जो मुख्य बिंदु या मुख्य मुद्दे थे वो कुल 20 मुख्य जो मुद्दे हैं ये आपके सामने थे। और इसी 20 मुख्य मुद्दों में राजस्थान सरकार का जो घोषणा पत्र है, जो 20 मुख्य मुद्दे हैं, इन 20 मुख्य मुद्दों में आप देखेंगे कि जो एक प्रमुख मुद्दा है वो है कि प्रदेश के युवाओं को अगले पाँच वर्षों में लगभग ढाई लाख सरकारी नौकरियाँ, बिल्कुल ये रोजगार की बात नहीं कर रहे, रोजगार की बात तो देखिए अलग से इन्होंने की है कि हम जो है रोजगार जो है लगभग पाँच लाख लोगों को रोजगार उपलब्ध कराएँगे। पर ये अगर हम बात करें तो केवल सरकारी नौकरियों की बात की इन्होंने, गवर्नमेंट जॉब्स की कितनी, ढाई लाख। तो देखिए, कोई भी सरकार ये नहीं चाहती है कि हम जो जो घोषणाएँ कर रहे हैं, देखिए घोषणा बिल्कुल सोच समझ के की जाती है और हमारी जो नई सरकार है बहुत समझदार है, उन्होंने जो घोषणाएँ की है वो सोच समझ कर देख कर की है। तो ढाई लाख जो सरकारी नौकरियाँ अगले पाँच वर्षों में आने वाली है, निश्चित रूप से इस वर्ष भी होगी, उसके अगले वर्ष भी होगी, वैकेंसियों की भरमार आने वाली है। बस कमी क्या है? कमी एक ही है कि हम जो है इंतजार कर रहे हैं सही वैकेंसी का, या हम इंतजार कर रहे हैं कि वैकेंसी जारी हो जाए तो हम पढ़ना स्टार्ट करें। तो मैं अभी आपको बता दूँ, देखिए ढाई लाख वैकेंसियों की अगर हम बात करें, मोटी मोटी अगर बात कर लेते हैं तो ये मान के चलिए, देखिए एक तो हमारी शिक्षा विभाग की, किसकी? शिक्षा विभाग की कौन कौन सी कौन कौन सी भर्तियाँ आज आएगी इसके बारे में चर्चा करें तो शिक्षा विभाग की भर्तियों की अगर बात करें तो सबसे पहले हमारी जो रीट की पात्रता परीक्षा है वो जारी होगी, थर्ड ग्रेड के लिए बिल्कुल पात्रता परीक्षा होगी। और मैं आपको बता दूँ, इसी सरकार में जब मुख्यमंत्री थी हमारी वसुंधरा राजे जी, यही पैटर्न लागू था। पहले एग्जाम होता था, फिर उसके बाद जो है आप जो है डायरेक्ट भर्ती होते थे। पर वसुंधरा राजे जी ने ही रीट की वैकेंसी जारी की थी। रीट की वैकेंसी का अर्थ है कि पात्रता परीक्षा जारी की थी पहली बार, और फिर उसके बाद जो सेकंड पेपर होता था जिसको मुख्य परीक्षा कहते हैं वो हटा दिया गया और डायरेक्ट थर्ड ग्रेड की भर्ती की जाने लगी रीट और आपके जो ट्वेल्थ और एकेडमिक्स जो अंक है उनके आधार पर। तो रीट की वैकेंसी सौ परसेंट जारी होगी। इसके अतिरिक्त फर्स्ट ग्रेड की, फर्स्ट ग्रेड की मैं आपको बता दूँ, फर्स्ट ग्रेड की मैं आपको बता दूँ कि आरपीएससी के बाद आज की डेट में भी लगभग 2000 पदों की अभ्यर्थना प्राप्त हुई भी पड़ी है चुनाव से पहले की, और लगभग चार से साढ़े चार हजार पदों की अभ्यर्थना की जो फाइल है वो जो है रो में है या हम कहें पाइपलाइन में है, वो भी स्वीकृति के लिए भेजी हुई। तो करीब छह सात हजार पद जो है आपके करीब सात हजार पदों पर फर्स्ट ग्रेड की भर्ती होने वाली, सात हजार पदों पर। उसके अतिरिक्त सेकंड ग्रेड की भी आने वाली है, बिल्कुल सेकंड ग्रेड की भी आएगी। ये मान के चलिए शिक्षा विभाग की ये भर्तियाँ तो आना तय है, इनको कोई नहीं रोक सकता। आगे आने वाला जो 2024 है, हमारा अगला वर्ष है, उसमें 100 परसेंट आपको ये तीनों भर्तियाँ देखने को मिलेगी। उसके अतिरिक्त क्या आएगी, उसके अतिरिक्त मैं आपको बता दूँ, देखिए प्रयोगशाला सहायक, बिल्कुल प्रयोगशाला सहायक जो ट्वेल्थ पास साइंस और ज्योग्राफी और होम साइंस के जो हमारे अभ्यर्थी हैं, जो कक्षा 12 में साइंस से थे, होम साइंस से थे और ज्योग्राफी से और एग्रीकल्चर वाले हैं, उन अभ्यर्थियों के लिए प्रयोगशाला सहायक की लगभग लगभग 800 से लेकर 1200 पदों के बीच में आपको देखने को मिलेगी ये वैकेंसी। और इसके बाद हम बात कर रहे हैं तो राजस्थान पुलिस की, राजस्थान पुलिस की आप सभी को पता है, राजस्थान पुलिस की जो है हमारी भर्ती जो है अभी हो रही है, इसके अतिरिक्त भी आवश्यकता पड़ने वाली है नए जिलों के लिए बहुत सारी भर्तियाँ, जिसमें लिपिक, लिपिक सेकंड ग्रेड ये भर्ती भी आपको देखने को मिलेगी। इसके अतिरिक्त आप सभी को पता है कि लगभग 5000 पद, कितने पद? 5000 पद किसके? पटवार भर्ती के, पटवारी के। इसके अतिरिक्त करीब 2000 पद वीडियो के भी जारी होने वाले हैं। तो इसके अलावा हम बात करें तो नायब तहसीलदार जो पद है वो भी जारी होगी, हालाँकि पद कम है फिर भी जारी होनी तय है। तो इतनी सारी भर्तियाँ रो में है, तो हमें मायूस होने की कोई आवश्यकता नहीं है, हमें चिंता लेने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि सरकार द्वारा अगले पाँच सालों में लगभग ढाई हजार, ढाई लाख वैकेंसियाँ करवाई जाएगी। और अगर हम बात करें पांच सालों में बांट दें तो लगभग पचास हजार भर्तियाँ प्रतिवर्ष आनी मानी जा सकती है। बिल्कुल पचास हजार भर्तियाँ हर साल होनी तय है, सारा एवरेज अगर आप जोड़ लें तो। देखिए ये तो रही बात कि घोषणा पत्र में क्या लिखा है, और ये जो सरकार है पॉजिटिव दिखाई दे रही है, नए लोग आए हैं बिल्कुल, और नए लोग आप देखिए बिल्कुल ऊर्जा से भरपूर होते हैं, उनको कुछ नया करने की उम्मीद होती है या कुछ नया करने की जो इच्छा होती है उसका फायदा हम सभी युवाओं को मिलने वाला है। इसके अलावा आरएस की एक बम्पर भर्ती आएगी, कॉलेज लेक्चरर दोबारा आएगी, अभी जो चल रही है उसके अतिरिक्त भी कॉलेज लेक्चरर निश्चित रूप से देखने को मिलेगी, क्योंकि इतनी सारी कॉलेजें जो बनी है उसमें आपको प्रयोगशाला सहायक भी मिलेंगे, उसको अंदर ऑफिस स्टाफ मिलेंगे, टीचिंग स्टाफ, ये सारी भर्तियाँ आपको देखने को मिलेगी ही मिलेगी। और अब हम बात करते हैं अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड की, कि अधीनस्थ सेवा चयन बोर्ड जो है क्या बंद होगा। ये भी न्यूज मैंने लगाई, या हम कहें ये तथ्य भी मैंने लगाया, तो इसके पीछे भी एक मेरे पास बड़ा कारण है, उसके बारे में चर्चा कर लें। देखिए इस सरकार ने जब चुनाव कैंपेन स्टार्ट किया तो गहलोत सरकार जो हमारी पूर्ववर्ती सरकार है उसकी जो सबसे बड़ी कमी रही वो रही पेपर लीक की। आप सभी को पता है हमारे जो पिछली सरकार थी उसमें आप चाहे रीट की ले लें, चाहे थर्ड ग्रेड की ले लें, बहुत सारे पेपर लीक देखने को मिले, और उन पेपर लीक का खामियाजा या हम कहें मुआवजा है सरकार को वोटों के माध्यम से कम देखने को मिला और कम वोट प्राप्त हुए। इस वजह से सरकार जा चली गई, हम ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि युवाओं ने जो है भरपूर जो सहयोग देना था वो नहीं दिया, क्योंकि वास्तव में बहुत सारे हमारे जो साथी युवा हैं उनके साथ बुरा हुआ। बिल्कुल हम सभी को पता है कि जब पेपर लीक होता है तो जो एक गांव ढाणी से तैयारी करने वाला बच्चा किस परिस्थिति में जाकर तैयारी करता है, गांव में, घर में या शहर में आता है, तो किस प्रकार से वो संघर्षों से पहुंचता है और आखिरी में देखने को मिलता है कि पेपर लीक हो गया। तो ये सारी समस्याओं से निजात पाने के लिए, क्योंकि नई सरकार को अपनी सरकार बनानी थी, बीजेपी को अपनी सरकार बनानी थी, तो उन्होंने घोषणा की कि हम पेपर लीक पर सौ परसेंट जो है काम करेंगे। और उसी को देखते हुए इन्होंने घोषणा की। घोषणा क्या है मैं आपको दिखा देता हूं। घोषणा क्या है, देखिए, इनका एक करीब 80 पन्नों का संकल्प पत्र जारी हुआ। देखिए घोषणा पत्र भी हुआ है जारी और संकल्प पत्र भी जारी हुआ। और संकल्प पत्र में संकल्प क्या क्या लिए गए हैं उसी के अंदर से एक संकल्प मैं आपको दिखा देता हूं। देखिए जीरो पेपर लीक, इनकी टाइटल यही था जीरो पेपर लीक। आप जब रोड पर निकलते हैं, देखिए बड़े बड़े शहरों में आप जब जाएंगे, जयपुर अजमेर जैसे बड़े बड़े शहरों में आप देखेंगे तो बड़े बड़े होर्डिंग्स लगाए गए चुनाव से पहले कि पेपर लीक माफिया नहीं झुकेगा राजस्थान। ऐसे बहुत सारे उन्होंने जो है कोटेशन चलाए या हम कहें बोर्ड लगवाए, किसके लिए, युवाओं के लिए, कि हम जो है पेपर लीक को पूरी तरह से बंद करने वाले हैं, क्योंकि एक बहुत बड़ी समस्या हो गई है। तो इसको, इसके लिए उन्होंने क्या लिखा है, देखिए, हम पेपर लीक के मामलों पर त्वरित जांच करने के लिए दोषियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई के लिए स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम, मतलब हम आप, आपको बात करें एसआईटी गठित गठित करेंगे। क्या करेंगे, एसआईटी। हालांकि हमारी पूर्ववर्ती सरकार ने भी काफी काम किए हैं, पर इतने प्रभावशाली काम नहीं रहे। तो इनके द्वारा पहले घोषणा कर दी गई कि हम स्पेशल टीम बनाएंगे पेपर लीक को रोकने के लिए। इसके अतिरिक्त जो अगली न्यूज है वो मैं आपको दिखा देता हूं, जो अपने आप में बड़ी है। देखिए, हम प्रदेश के सभी परीक्षाओं की निष्पक्ष संचालन करने के लिए नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जिसको हम एनटीए कहते हैं, आप सभी को पता है कि केंद्र स्तर पर हमारी एक विशेष परीक्षा के लिए बोर्ड बना हुआ है जिसको हम एनटीए बोलते हैं। नीट या जो बड़े बड़े आईआईटी जेई के एग्जाम होते हैं, जैसे यूजीसी नेट का एग्जाम होता है, इन सभी एग्जाम को कंडक्ट कराने के लिए, सफलतापूर्वक करवाने के लिए एनटीए का गठन किया गया था। और इसका काम इतना इतना प्रभावशाली है, आप देखिए कि इसके गठन के बाद कोई भी ऐसी न्यूज नहीं आई केंद्र स्तर पर कि कोई पेपर लीक हुआ है, क्योंकि इनकी प्रणाली ही इस प्रकार की कि पेपर लीक हो ही नहीं सकता। पहला तो ये ऑनलाइन टेस्ट लेते हैं, तो ऑनलाइन में संभावनाएं वैसे ही जीरो हो जाती है, फिर भी कहीं अगर ऐसा होता है कि पेपर लीक जैसी समस्या का सामना करना पड़ रहा है तो त्वरित कार्रवाई होती है ऑनलाइन में, क्योंकि उनके पास इतने संसाधन होते हैं, इतने साक्ष्य होते हैं जुटाने के लिए कि वो आसानी से उनको पकड़ सकते हैं। तो इन्होंने क्या कहा है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की तर्ज पर बिल्कुल उसी की तरह हम क्या बनाएंगे, प्रदेश परीक्षण एजेंसी, मतलब स्टेट टेस्टिंग एजेंसी एसटीए का गठन किया जाएगा। जैसे एनटीए है हमारे केंद्र स्तर पर, वैसे ही राज्य स्तर पर हम स्टेट टेस्टिंग एजेंसी, प्रदेश परीक्षण एजेंसी का गठन करेंगे ताकि पेपर लीक जो है वो जीरो कर दिया जाए और निष्पक्ष तरीके से परीक्षाएं करवाई जा सके, सरकारी वैकेंसीज करवाई जा सके। ऐसे ही प्रत्येक जिले में जिला परीक्षण एजेंसी की भी स्थापना की जाएगी। ये नहीं है कि केवल राज्य स्तर पर करेंगे, हम जिला स्तर पर भी इस प्रकार की एक एजेंसी बनाएंगे जो जिला स्तर पर भी जो एग्जाम है उसको निष्पक्षता पूर्वक कम संपन्न करवा सके। तो ये दोनों ही न्यूज हमारे लिए पॉजिटिव है। तो ऐसे बहुत सारे साथी जो निराश है किसी भी कारण से, तो मैं ये मानूंगा कि आप अगर इस वीडियो को देख पा रहे हैं तो निश्चित रूप से आपके अंदर कुछ तो उम्मीद जगी है, और अगर थोड़ी सी भी उम्मीद जगी है तो मैं कहूंगा आपको कि अभी उठिए, उठाइए किताब, बिल्कुल वैकेंसी आपके द्वार पर है। आप जो है तैयारी स्टार्ट कीजिए, एक टारगेट बनाइए कि मुझे फर्स्ट ग्रेड बनना है, मुझे सेकंड ग्रेड बनना है, या मुझे डिफेंस की सर्विसेज में जाना है, जिसमें भी आप जाना चाहते हैं, वैकेंसी सौ परसेंट आने वाली है, क्योंकि सरकारें अपने घोषणा पत्र को लाइटली नहीं लेती है, वो बहुत सोच समझ के बनाया जाता है और सोच समझ कर उस पर काम किया जाता है। तो ये जो जानकारी थी ये इसलिए दी गई क्योंकि हमारे पास बहुत सारे कमेंट ऐसे देखने को मिले जिसमें बहुत बच्चे मायूस हो रहे थे, बहुत साथी हमारे मायूस हो रहे थे, तो उनको थोड़ा सा संबल प्रदान करने का ये मेरा छोटा सा प्रयास था। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने साथियों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करे बिना नहीं जाइएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे साथियों, जय हिंद।